यदि आप कुछ हल्का खाने की सोच रहे हैं तो आप ये इडली की रेसिपी प्रॉपर फॉलो कीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। गाइस 10 मिनट के अंदर अंदर आप ब्रेकफास्ट टेबल पे आप ये नाश्ता या फिर डिनर सर्व कर सकते हैं। इस इडली को हम आपको तोड़कर दिखाते हैं कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार बनी है सिर्फ 10 मिनट। ये देखिए, एकदम सुपर सॉफ्ट जालीदार इडली। तो गाइस ट्राई कीजिए हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी और अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ उमा रावत और आप देख रहे हैं foodzlife. तड़के वाली इंस्टेंट rava idli बनाने के लिए हम एक बड़े बोल में डेढ़ कप सूजी ले लेंगे। सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं। और अब हम इसका तड़का तैयार कर लेंगे। एक चम्मच तेल गरम करेंगे और आधा चम्मच राई और करी पत्ता ऐड कर लेंगे और स्प्लैटर होने देंगे। अब तड़के को हम सूजी के अंदर ऐड कर लेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से। अब हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। मिक्स करेंगे अच्छे से और उसके बाद हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक कप दही ले ली है। डेढ़ कप सूजी के अंदर डेढ़ कप लिक्विड जाएगा, लेकिन अगर आपके पास दही कम है तो आप कम दही ऐड कीजिए और पानी ऐड कीजिए एक्स्ट्रा। और अगर आपके पास दही बिल्कुल भी नहीं है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। दही अगर खट्टी होगी तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट आएंगे। तो यहाँ पर हमारी सूजी भी थिक है तो इसमें आधा कप हम पानी ऐड कर लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ऐसी कंसिस्टेंसी हमें रखनी है इडली बनाने के लिए। ये देखिए, ऐसी हल्की सी फ्लोई। और अब हम इसे ढककर रखेंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट में हमारी सूजी फूल कर नरम हो जाएगी। तब तक हम इसके मोल्ड ग्रीस कर लेते हैं। तो ये है हमारे पास इडली के मोल्ड। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप घर में इस्तेमाल होने वाली कोई भी कटोरियाँ ले लीजिए, उसके अंदर तेल लगाइए और इडली स्टीम कीजिए। 10 मिनट बीत चुके हैं, देख लेते हैं हमारी सूजी फूल कर रेडी हो चुकी है। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है और फ्लफ़ी। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, लगभग 2 चम्मच, और उसके बाद मिक्स कर लेंगे। तो इतनी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। तो इडली बनाने के लिए जो भी हम बैटर तैयार करते हैं वो ना ही बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए। अब बैटर को फर्मेंट करने के लिए हम इसमें इनो यानी कि फ्रूट सॉल्ट ऐड करेंगे। ये आप सभी के घर पे मौजूद होगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्या कीजिए, इस बैटर को रात भर के लिए रख दीजिए। इसी तरीके से बैटर बनाकर ढककर और नेक्स्ट डे बना लीजिए इडली। कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बट हम यहाँ पर एक छोटा चम्मच इनो ऐड कर रहे हैं। एक छोटा चम्मच यानी कि 5 ग्राम के करीब। मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों से। एंड then mould तो हमारे रेडी हैं, तेल से ग्रीस कर लिया था और अब हम इसमें फटाफट ये बैटर पोर कर देंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरे क्योंकि ये राइस होगी और इसे फूलने के लिए स्पेस चाहिए। अब हम इसे थोड़ा सा शेक कर देंगे ताकि ये इवन हो जाए ऊपर से और इनका शेप अच्छा है। और इधर हमने पानी भी गर्म होने के लिए रख दिया था, डेढ़ गिलास पानी। इतना पानी काफ़ी है 10 से 12 मिनट स्टीम देने के लिए। मोल्ड इसके अंदर रखेंगे और इसे ढककर 10 से 12 minute medium to low flame में पकने देंगे।
दस से बारह मिनट हो चुके हैं, हमारी इडली रेडी है, बट हम इन्हें चेक करेंगे। आपको चेक करके दिखाएंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि आपकी इडली पक कर तैयार है। कोई चाकू या फिर कोई टूथपिक ले लीजिए, इस तरीके से इंसर्ट कीजिए बीच में, सेंटर में, और अगर ये क्लीन एकदम साफ़ सुथरी निकल के आती है तो इसका मतलब आपकी इडली कुक हो चुकी है। ये देखिए, तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इसे हल्का सा ठंडा करके इन्हें डिमोल्ड करेंगे। कोई स्पून ले लीजिए, उसके पिछले हिस्से से आप इडली को इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं जिसको रिलीज़ करते हुए। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी और एकदम फूली फूली हमारी इडली बनकर तैयार हुई हैं। बहुत ही ज़्यादा नरम लग रही हैं। तो चलिए हम इसी तरीके से सारी इडली डिमोल्ड कर लेंगे। जब आप इन्हें प्रेस करके देखेंगे आपको लगेगा कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, कोई कह नहीं सकता कि आपने इन्हें इंस्टेंट तैयार किया है। यदि आप कुछ हल्का खाने की सोच रहे हैं तो आप ये इडली की रेसिपी प्रॉपर फॉलो कीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इस दस मिनट के अंदर अंदर आप ब्रेकफास्ट टेबल पे आप ये नाश्ता या फिर डिनर सर्व कर सकते हैं। इस इडली को हम आपको तोड़कर दिखाते हैं कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार बनी है सिर्फ दस मिनट के अंदर। ये देखिए, एकदम सुपर सॉफ्ट जालीदार इडली। तो गाइज़ एक लाइक they दीजिए अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है। और गाइज़ अगर आप ऑथेंटिक रेसिपी चाहते हैं इडली की दाल चावल से बनी हुई तो वो भी है हमारे पास, आप हमें कमेंट कीजिए यदि आप फेसबुक पे देख रहे हैं। और अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहाँ पर लिंक अवेलेबल है। और हम इसे सर्व करेंगे नारियल की चटनी के साथ। यदि आप सांभर और नारियल की चटनी भी देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए या फिर हमें कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।